नवस्कार जैसिरी कृष्णा मैं हूँ एस्ट्रोजर प्रवीन मेश्टर आप सब के लिए आज का दिन कैसा होगा आईए आपकी जर्म की तारिक के हिसाब से बताते हैं सबसे पहले बात करते हैं मुलांग एक की जिल लोगों का जर्म किसी मैने की एक तारिक, दस तारिक, उन्निस तारिक ये अठाइस तारिक को हुआ है उनका मुलांग बनता है एक एक नमबर वालों के लिए आज सलाह ये है कि अपने काम पर लगे रहे अपने काम पर विजी रहे दूसरे लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं क्या कहते हैं उस पर ध्यान मत दीजिए आपका हार्ड वर्ग, आपकी मेहनती आपको धनलाब कराएगी आगे बढ़ाएगी उपाय क्या करें आज हनुमान चालिसा पढ़के दिन शुरू करें शुप रहेगा बारी आगए लखी नमबर दो की जिन लोगों का जन्म किसी माहनी की दो तारिक, 11 तारिक, 20 तारिक या 39 तारिक को हुआ है उनका मुलांक बनता है तो दो नंबर वाले आज अपने घर परिवार वालों के साथ वक्त विताएं घर परिवार की जो चुनोतियां हैं परिशानियां हैं उनको हल करने का प्रयास करिए रास्ता मिल जाएगा और हाँ मन में किसी भी तरह का टेंशन मत रखिए पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ने का समय है उपाय क्या करें कि आज अपने घर के मंदिर में एक घी का दीपक जलाएं और हनुमान जी की आरती करके दिन शुरू करें बहुत शुपर है बारी आगई लखी नंबर 3 की जिन लोगों का जन किसी मेनी की 3 तारिक 12 तारिक 21 तारिक या 30 तारिक को हुआ है उनका लखी नंबर बनता है 3 तीन नमबर वालों के लिए आज आलत से छोड़ करके काम करने का दिन है जो काम आपके बहुत दिने सोई पेंडिंग थे आप पूरे नहीं कर पा रहे थे उनको पूरा करिए पूरी एनर्जी के साथ काम करिए आपका मन भी खुश होगा और अच्छे रिजल्ट भी आपको प्राप्त होगे पाय क्या करें कि आज किसी गरीब को तीन लाल रंग के फल का दान करें बहुत शुक्र हैगा बारी आगई लकी नमबर 4 की जिन लोगों का जर्म किसी मैनी की 4 तारिक 13 तारिक 22 तारिक या 31 तारिक को हुआ है उनका लकी नमबर बनता है 4 चार नमबर वालों के लिए आज धनलाब की योग बन रहे हैं तो इसलिए खुब काम करिएगा, जो भी काम आप करना चाहते हैं, पैसा कमाने के लिए जो प्रयास करना चाहते हैं, वो प्रयास तेज करिएगा, पैसा आपके पास आएगा, आज का दिन आपके मान सम्मान को बढ़ाने वाला है, तो दिन शुब है, इस शुब दिन का लाव उठा लिजे और अपने घर परिवार वालों को भी थोड़ा सा वक्त आवश्य दीजे उपाय क्या करें कि आज किसी गरीब को भोजन करा दीजे जो भोजन आप कर रहे हैं उसी का पैकड़ बनाईए किसी गरीब को दान कर दीजे बहुत अच्छा रहेगा बहुत शुब रहेगा बारी आगई लकी नंबर पांच की जिन लोगों का जन्म किसी मैने की पांच तारिक चौदा तारिक या तेज तारिक को हुआ है उनका लकी नंबर बनता है पांच पांच नंबर वालों को आज बौत धीक कारियों में सफलता मिलेगे जो भी आप काम करना चाहते हैं जो भी decision लेना चाहते हैं उसमें देरी मत करिएगा जल्दी से decision लेंगे आपको फायदा होगा और हाँ, मित्रों की मदद यदि आप चाहते हैं तो मित्रों से सलाह ले लिजे मदद ले लिजे उससे भी आपको फायदा होगा बस खास बात आपको ख्याल रखना है कि यदि कोई दवाई ले रहे हैं तो समय पर लेते रहेगा यदि कोई हेल्थ सम्मद्धी परिशानी है तो डॉक्टर से सलाह अवश्चे ले ले लेजेगा उपाय क्या करें कि आज किसी गरीब को एक हराफल दान करके दिन शुरू करें शुब रहेगा बात करते हैं लकी नंबर 6 की जिन लोगों का जन किसी मेने की 6 तारिक 15 तारिक या 24 तारिक को हुआ है उनका मूलांग बनता है चे नंबर वालों के लिए आज धन लाब की योग बन रहे हैं इंवेस्टमेंट से आपको फाइदा हो सकता है तो इनवेस्टमेंट सम्ड़ि कोई फैसला करना चाहते हैं तो आज अपने घर वालों की सलाह लेकरके उस फैसले पर अमल कर सकते हैं रसला कर सकते हैं और हाँ यात्रा पर जाने से भी आपको लाब होगा तो आज यात्रा पर भी आप जा सकते हैं समय आपके लिए अनुकूल है धन लाब कराने वाला है उपाय क्या करें कि आज किसी गरीब को एक किलो आटे का दान करें फिर काम शुरू करें बहुत शुब रह साथ। नंबर वाले आज अपने काम में आलाश्य ना करें। जो काम जिस समय करना है उस समय पूरी करने के कोसिश करेंगी। तो आगे चलके आपकी इमेज खराब होगी। अगर आप किसी से कोई वादा किया है तो उसे जरूर्र निभाएएगा। ब्वादा निभाएंगे नहीं तो आगे चलके आपको परिशानी हो सकती है विसेश बात यदि किसी को पैसा उधार देना है तो आज ना दे नहीं तो आपका पैसा थच सकता है उपाय क्या करें कि आज अपने घर के मंदिर में एक सुगंदित धूप जलाएं और हनुमान चा आठ तारिक 17 तारिक या 26 तारिक को हुआ है उनका मुलांग बनता है आठ नंबर वालों के लिए आज धनलाव की योग बन रहे हैं आज का दिन आपको पैसा दिलवाएगा आपको उन्नती के रास्ते दिखाएगा और मेहनत के अच्छे रिजल्ट भी दिलाएगा तो इसलि को भोजन करा दे बहुत शुब रहेगा बारी आगई लकी नंबर 9 की जिन लोगों का जन किसी मैने की 9 तारिक 18 तारिक या 27 तारिक को हुआ है उनका मुलांग बनता है 9 नंबर वालों के लिए आज का दिन अपने घर परिवार वालों को वक्त देने का है उनके साथ बैठी उनकी बात सुनिये और यदि आप उनकी उननती के लिए उनकी भलाई के लिए जो कुछ करना चाहते थे उसमें बिलम मत करिए उसको जल्दी से शुरू करिए यदि कोई सुझा उनको देना चाहते हैं तो आज का दिन परिवार वालों की मदद करने का है दूसरा लकी नंब भी करेंगे आज का दिन निवेश के हिसाब से बहुत अच्छा है उपाय क्या करें कि आज किसी गरीब को तीन तीन गरीबों को आप फल का दान करें कोई भी फल दान कर सकते हैं बहुत शुब रहें आप सेव दान कर दीजे आप केला दान कर दीजे आप अंगूर दान कर दीजे जो आपका मन है दान करेंगे दान करने से आपके जीवन में शुबता और बढ़ेंगे भविशिफल में आज बस इतना ही कल फिर होगी आपसे मुलाकात भवान कृष्ण आप पर करपा करें आपके जीवन की परेशानियों को दूर करें आपको उन्नती का रास्ता दिखाएं बोलिए जै श्री कृष्ण